The pride of Maratha Empire, the Pratapgad Fort, built by Maratha King Chhatrapati Shivaji Maharaj in 1656. इसके अंदर है महादेव टेम्पल और भवानी टेम्पल। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा 17 feet tall statue of Shivaji Maharaj in its full glory. इसके अंदर जाने के लिए कोई एंट्री फीस नहीं है। मॉर्निंग 10 AM से इवनिंग 6 PM तक ये ओपन रहता है।
तो हम लोग जा रहे हैं Pratapgad Fort की तरफ। दोनों सीढ़ियों में एक टेम्पल है और बारिश बहुत तेज हो रही है, तो ये रेनकोट हम लोगों ने लिया है, 100 रुपीज़ में रेनकोट मिला। तो चलिए फिर चलते हैं Pratapgad fort.
Pratapgad fort Mahabaleshwar hill station से 23 किलोमीटर दूर है और ऑलमोस्ट आपको पहुंचने में लग जाएगा 1 आवर। तो महाबलेश्वर हिल स्टेशन पुणे और मुंबई से आप इजीली बाय रोड पहुंच सकते हो। तो हम लोगों ने अपनी जर्नी स्टार्ट की है पुणे से।
तो यहीं पे रास्ते में हम लोग रुके हैं जोशी वड़े वाला पे। यहाँ का बहुत ही फेमस वड़ा पाव है, तो चलिए ट्राई करते हैं यहाँ का वड़ा पाव।
बहुत ही खूबसूरत ये पूरा रास्ता। महाबलेश्वर हिल स्टेशन अपने आप में ही एक बहुत ही खूबसूरत जगह है।
तो यहीं रास्ते में रुके हैं हम लोग। एक छोटा सा वाटरफॉल है, यहाँ पे फोटोज वगैरह खिंचा रहे हैं। कंटिन्यू करते हैं अपनी जर्नी।
Pratapgad का ये किला वीर योद्धा शिवाजी महाराज की बहादुरी की कहानी को बखान करता है। 1656 में ये किला बनके तैयार हुआ था और उसके बस 3 साल बाद यानी कि 10 नवंबर 1659 में छत्रपति शिवाजी महाराज और बीजापुर के सुल्तान अफजल खान के बीच में युद्ध हुआ था। इसी किले में शिवाजी महाराज ने युद्ध में विजय प्राप्त की थी। तो इस फोर्ट के आर्किटेक्चर की अगर बात करें तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रैटेजी के साथ ये फोर्ट बनाया गया था। बहुत सारे वॉच टावर्स और बैस्टन्स लगे हुए थे दुश्मनों पे निगरानी रखने के लिए।
जो फोर्ट है ये है 3500 feet above the sea level. तो पूरी चढ़ाई करके हम जाएंगे ऊपर तक।
एक तो ये फोर्ट वैसे ही ऊंचाई पे बना हुआ है, इसके अलावा 3 तरफ खड़ी चट्टानें जो एकदम पत्थर की थीं, दुश्मनों के हमले से बचाती थीं। इस किले को 2 भाग, उचले भाग और निचले भाग में विभाजित किया जा सकता है। इसके निचले भाग में एक प्रसिद्ध मंदिर है जो भवानी देवी को समर्पित है, जो छत्रपति शिवाजी महाराज की कुलदेवी थी। ये मंदिर मराठा समुदाय के लिए एक महत्वपूर्ण धार्मिक और सांस्कृतिक स्थल है। तो फोर्ट के टॉप पे आपको देखने को मिलेगा the statue of Chhatrapati Shivaji Maharaj.
तो पूरे ऑलमोस्ट हम लोग भीग चुके हैं रेनकोट के बाद भी।
तकरीबन 500 सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद जय Shivaji Maharaj.
ये पसीना नहीं है, पानी है। जय शिवाजी महाराज। तो अब हम जा रहे हैं फोर्ट की दूसरी तरफ एंड जहाँ से दुश्मनों को ट्रैक किया जाता था। ये देखिए आप, छोटी छोटी खिड़कियाँ भी दिख रही है आपको यहाँ पे। Let's go and take the beautiful views जो कि नहीं मिलने वाले हैं क्योंकि I think fog बहुत ज़्यादा है, but let's see.
And look at this, ऐसा लग रहा है सामने एक वाइट वॉलपेपर है।
तो बहुत ही ब्यूटीफुल और स्टनिंग व्यूज मिल सकते थे यहाँ से, बट अनफॉर्चुनेटली बहुत ही ज़्यादा फॉग है तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। हाँ जी,
यहाँ से देखिए आपको समझ में आएगा हम लोग किस ऊंचाई पे हैं और यहाँ से दुश्मनों को कितनी आसानी से उनका सब। ये जरा देखिए, दिखाइए आप जरा दर्शकों, और झुकिए जरा, और झुकिए, दो कदम आगे जाइए जरा।
हाँ कुछ तो दिख रहा है। हाँ <laughs>
ये आसमान और
हवा बहुत ही बढ़िया लग रही है यहाँ पे। तो ऊपर चढ़ते वक्त तो बड़ा उत्साह था, बारिश में भी हम लोग चढ़ गए, लेकिन अब
हम सोच रहे चढ़ रहे थे, हमने बीच में हार मानने की सोच रहा था कि इतनी सीढ़ियां चढ़ा जाए कि नहीं, पूरी तरह से भीग चुका था मैं।
बट यहाँ एनकरेज करने वालों की कमी नहीं है बिल्कुल भी।
मगर इनके अलावा यहाँ पे जितने भी लोकल से बहुत ही प्यारे लोग हैं, बहुत ही एनकरेजिंग लोग हैं।
तो बारिश में खूब इंजॉय करते हुए हम लोग गए Pratapgad Fort के टॉप पे। हालांकि व्यूज़ हम लोगों को नहीं मिले, लेकिन इंजॉय खूब किया। जो जर्नी थी वहाँ तक चढ़ने की अपने आप में ही बहुत ही इंटरेस्टिंग थी।
खा रहे हैं मैगी, चाय आ रही है अभी।
तो ये था Pratapgad Fort का सफ़र। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जगह के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।